So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सभी लोग गाइस? I hope आप सभी लोग अच्छे होकर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। वैसे तो आपको थंबनेल से पता चल गए होगे, बट यस आज हम Capricorn साइन के लिए रीडिंग करने वाले हैं। ये फुल July Month की रीडिंग होगी। ओके, सो जुलाई का महीना कैसा रहने वाला है फॉर makar rashi वालों के लिए, okay, means Capricorn in English. Okay, so आपके सन मून राइजिंग और नॉर्थ नोड में अगर कोई भी साइन आता है या Capricorn आता है तो आप ये रीडिंग पे आए हो, ठीक है, सही है, आपके लिए रीडिंग राइट है। सो यहाँ से गाइस टैरो के से देखेंगे सबसे पहले हम starting of the month, mid of the month और एंड ऑफ the month की एनर्जीज। Then guys आपके लिए गाइडेंस एनर्जीज देखेंगे, चेकआउट करेंगे, then आपकी गाइडेंस लेंगे। ओके, एंड गाइज ऑल्सो अगर आप न्यू हो चैनल पे तो रीडिंग स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो, सो that आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशंस मिलते रहे। पर्सनल रीडिंग अगर आपको लेनी है किसी भी क्वेश्चन के रिगार्डिंग तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ओके, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। So okay, starting of the month में गाइस सबसे पहले यहाँ पे आया है 8 ऑफ कप्स कार्ड के एनर्जीज। ओके, यहाँ पे है 5 of wands. Okay, mid of the month कैसा रहेगा आपके लिए? नाइट ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जीज है यहाँ पे। Okay, and 10 of wands. Okay, 5 से 10 की एनर्जीज हैं। Wow, amazing amazing. So end of the month की एनर्जीज आपके लिए क्या है? एस ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जीज है ओके आपके लिए। एंड then last card आपके लिए है 5 of pentacles. Okay, bottom of deck यहाँ पे wheel of fortune, middle energies Capricorns आपके लिए हैं the hangman. Okay, सो कहीं ना कहीं गाइज ये फुल मंथ आपके लिए डेस्टिन्ड मंथ है। कुछ ऐसा होने वाला है जो आपके लिए डेस्टिन्ड है, ठीक है, आपके लिए होना ही होना है। ओके, एंड अगर आप किसी चीज़ के लिए स्टक हो, ठीक है, स्टकनेस आपकी लाइफ में है, बहुत सारे टाइम से स्टकनेस आपको फील हो रही है, सो उससे बाहर आप आते हुए दिख रहे हो। यहाँ पे आपकी अवेकनिंग प्रोसेस भी चल रहा है गाइज। ओके, अवेकनिंग यहाँ पे आपकी होते हुए दिख रही है, अवेकनिंग प्रोसेस आपका चल रहा है, यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन आपको देखने को मिलने वाली है कैप्रिकॉन्स अपनी लाइफ में। ओके, कुछ ऐसा सच जहाँ पे आप अटके हुए थे वो आपके सामने आ सकता है, या फिर आप किसी चीज़ के ऊपर बिलीव नहीं कर रहे थे, ओके, बट येस वो रियलिटी में है वो चीज़। सो यहाँ पे वो हो सकता है कि हाँ आपके सामने आ जाए वो सब चीज़ें, आप समझने लग जाओ चीज़ों को, ठीक है।
एंड आपके लिए guys starting of the month यहाँ पे है। बाकी राशि गाइस अगर मैं बताऊँ, पाइसिस राशि और Taurus, Leo, Capricorn, sorry Scorpio, Cancer, okay, से ये राशियाँ आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं आपके सन, मून, राइजिंग और नॉर्थ नोड में। And guys starting of the month 8 of cups आ चुका है, 5 ऑफ वॉन्ड्स आ चुका है। किसी रिश्ते में आप गाइस हो, टॉक्सिक रिलेशन है, टॉक्सिक फैमिली में कोई रिश्ता हो सकता है, या फिर टॉक्सिसिटी बहुत ज़्यादा चल रही है, बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े फसाद चल रहे हैं, ठीक है। ये फैमिली में हो सकता है, ये गाइस आपके और आपके फ्रेंड्स में हो सकता है, आपके और आपके कोलीग्स में हो रहा है, ठीक है। ऑफिस पॉलिटिक्स हो सकती है, ये कुछ ना कुछ तो यहाँ पे चल रहा है, ओके कैप्रिकॉन्स आपके अगेंस्ट जो आपको पसंद नहीं आ रहा है, ठीक है। सो यहाँ आपको कहा जा रहा है उस चीज़ से आप मूव ऑन करिए। ये स्टार्टिंग ऑफ the month का टाइम बहुत अच्छा है, मूव ऑन करिए इन सब चीज़ों को, मतलब ना तो इन सब चीज़ों में आना है आपको, ठीक है, ना ही इन सब चीज़ों में आने की ज़रूरत है आपको। आप जस्ट मूव ऑन करके अपनी लाइफ के ऊपर फोकस करिए। या अगर कोई ऑफिस छोड़, आप यहाँ पे ना छोड़ते हुए भी दिख रहे हो कोई ऑफिस, ठीक है, और दूसरे ऑफिस में यहाँ पे एंट्री आप बहुत जल्द लेने वाले हो अगले ही हफ्ते में, ठीक है, सॉरी अगले ही मिड ऑफ the month में, ठीक है। एंड यहाँ पे गाइज मूव ऑन की एनर्जीज हैं, तो ऑफ कोर्स कहीं ना कहीं आप ट्रैवल करते हुए दिख रहे हो, एक जगह से दूसरी जगह जाते हुए दिख रहे हो। यहाँ पे ऐसा भी हो सकता है आप अपने माइंड में चेंज लेके आ रहे हो, आप अपने दिमाग को चेंज करते हुए दिख रहे हो। आपका दिमाग बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में था, चेंज उसको कर रहे हो, उससे क्या होगा, आप बिल्कुल मूव ऑन कर गए हो जो भी आप पास्ट में सोचते थे, अब आप नए वे की थिंकिंग आप अपने माइंड में लेके आओगे, ठीक है। अब जो यहाँ पे लड़ाई झगड़ा था वो यहाँ पे अब ख़त्म होके आपकी लाइफ में जो आप काम में अब लग गए हो उसका थोड़ा वर्कलोड आपके ऊपर ज़्यादा आता हुआ दिख रहा है, ठीक है। मिड ऑफ the month में वर्कलोड की एनर्जीज है गाइज, यहाँ पे आपके ऊपर बहुत ज़्यादा वर्कलोड है। आपको कहा जा रहा है थोड़ी हेल्प मांगिए, अगर आप मांग सकते हो गाइज हेल्प मांगिए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आपका घर है, ठीक है, वहाँ तक लेके जाना है। यस, बहुत करीब है आपकी मंजिल, आप अकेले भी जा सकते हो वहाँ तक जहाँ भी जाना है, बट यस हेल्प मांगने में क्या ही जाता है, क्योंकि आपके लिए हेल्प लेके आने के लिए बहुत लोग खड़े हैं। एंड ऐसा भी हो सकता है बहुत जल्द आपकी लाइफ में कोई अपॉर्चुनिटी आ रही है, कोई पर्सन आते हुए दिख रहे हैं मुझे एयर साइन के, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस और सॉरी Aries, Leo, saggitarius राशि आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं, ओके। आपकी तरफ गाइस कोई अपॉर्चुनिटी, कोई पर्सन बहुत तेज़ी से आ रहा है मिड ऑफ the month में, कोई आपके ऊपर वर्कलोड दिख रहा है, बहुत ज़्यादा काम करते हुए दिख रहे हो आप, आपका काम बढ़ता हुआ दिख रहा है, आपका बिजनेस बढ़ता हुआ दिख रहा है कैप्रिकॉन्स, ओके, makar rashi मिड ऑफ the month में।
End of the month में यहाँ पे आपके लिए है फाइव ऑफ पेंटिकल्स और एस ऑफ स्वॉर्ड्स। सो कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन गैप हो सकता है आप दोनों में, बहुत टाइम से चला आ रहा था आपके और आपके पार्टनर में। अब गाइज ये मंथ में, जुलाई के महीने में आपके कम्युनिकेशन गैप ख़त्म होता हुआ दिख रहा है, आपके रिलेशनशिप में बातचीत होते हुए दिख रही है एंड बातचीत से बातें सॉर्ट आउट होते हुए दिख रही हैं, ठीक है, धीरे धीरे। सो आपकी बातें सॉर्ट आउट होते हुए दिख रही हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक और चीज़ है कि यस आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं मुझे ऐसा दिख रहा है कि यस कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन हो रही है, बहुत सारे लोग आपकी तरफ आ रहे हैं बातचीत करने, ये भी हो सकता है आपके और आपके पार्टनर के बीच में। या गाइज आपको थोड़े money इश्यूज चल रहे हैं ये एंड ऑफ the month में, तो आपको कहा जा रहा है don't worry. ये money इश्यूज इस वजह से हैं because आपने जो हार्ड वर्क किया है उसका फल आपको ज़रूर मिलेगा, ठीक है। थोड़ा सा आपको होता है ना, आप भगवान हर किसी को ये टाइम दिखाते हैं कि थोड़ा money इशू आने स्टार्ट हो गया ना, because यहाँ पे आपको यही कहा जा रहा है कि it's okay, it's okay कि होता है, ये सब चीज़ें सीखनी पड़ती हैं, लर्न करनी पड़ती है, लर्न करने की ज़रूरत भी हर किसी को होती ही है, ओके। सो अगर इशू आए हैं don't worry, उस टाइम को अच्छे से जी लो, कोई और काम में लगा दो थोड़ा टाइम। यस अपने इस काम में भी कंसिस्टेंसी रखो, बट दूसरे काम में भी हाथ डालना स्टार्ट कर दो, सो that अगर यहाँ से आपको इशू दिख रहे हैं तो वहाँ से वो इश्यूज़ ख़त्म हो जाएं, ठीक है। फाइनेंशियल इश्यूज़ आपके ख़त्म होते हुए भी दिख रहे हैं, आप सॉर्ट आउट कर लोगे बातचीत करके सबके साथ। एंड लक आपका साथ देता हुआ दिख रहा है, हर एक सिचुएशन में आपके साथ खड़े हैं यूनिवर्स। सो यहाँ से मैं आपकी एनर्जीज चेकआउट कर लूँगी कैप्रिकॉन्स, क्या एनर्जीज हैं आपके लिए। ओके, कैप्रिकॉन्स के लिए महीना कैसा रहने वाला है July month 2024। ओके, सो आप गाइज अपनी हीलिंग करिए इस मंथ में, आप एक हीलर बनते हुए दिख रहे हो या किसी से अपनी हीलिंग करवाते हुए दिख रहे हो, ठीक है। एंड यहाँ पे पैसे का अगर इशू है गाइज वो सॉर्ट आउट मैंने कहा ना हो जाएगा, don't worry. Financial stability दिख रही है, या फिर कोई अर्थ साइन के पर्सन आपकी तरफ आ सकते हैं जिनकी राशि है टॉरस, Virgo, Capricorn. ओके, वो पर्सन आपकी तरफ आ रहे हैं, फाइनेंशियली बहुत स्टेबल हैं, वो बहुत ज़्यादा अच्छी फैमिली से हो सकते हैं। Okay, and yes well educated family, और लाइक मेरे को यहाँ पे बहुत अच्छा ड्रेसिंग सेंस भी दिख रहा है आपके पार्टनर का। Okay, and yes storm warning unexpectedly होने वाला है, अनएक्सपेक्टेडली आप अपनी हीलिंग करोगे, अनएक्सपेक्टेडली कोई पर्सन आपकी लाइफ में टपकने वाला है, ठीक है, मतलब एकदम से आ जाएगा, ठीक है, कोई पर्सन आपकी लाइफ में। 43 number, 7 number, 51, 6 number, 10 number, 1 number आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सो ये थे गाइस आपकी एनर्जी। आप हाथों से काम करते हुए दिख रहे हो बहुत सारा, जिसमें आपको बरकत मिलने वाली है इस मंथ में। ओके, सो यहाँ से देख लेते हैं गाइस आपके लिए और क्या आ रहा है।
यहाँ से आपके लिए क्या गाइडेंस आ रही है गाइस। एंड रीडिंग को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अपने सन मून राइजिंग और नॉर्थ नोड को देखना मत भूलना guys. Okay and wow, Capricorns आपके लिए भगवान गणेश आए हैं। सो लॉर्ड गणेश आपको यही बोलना चाहते हैं कि आपकी लाइफ में इन्फिनाइट अबंडेंस आपको देखने को मिलने वाली है। ओके, ऑब्स्टेकल्स आपकी लाइफ से रिमूव की जाएंगी धीरे धीरे, इस मंथ में तो रिमूव हो ही जाएंगी या हो चुकी होंगी गाइस जब आप ये रीडिंग सुनोगे। एंड आपकी लाइफ में spiritual support and also connections increase होने वाले हैं। आप आने वाले टाइम में आपकी लाइफ में ऐसे लोग भेजे जा रहे हैं जो आपको स्पिरिचुअली सपोर्ट करेंगे, ऐसे कनेक्शंस आपकी लाइफ में आने वाले हैं। ओके, एंड यहाँ पे डिवाइन ऑर्डर आपको मिलता हुआ दिख रहा है गाइस। लेडी पोर्शिया है यहाँ पे, do what you feel is right and important lesson is unfolding. So आपके लिए ज़रूरी कोई लेसन अनफोल्ड होते हुए दिख रहा है इस मंथ में। ओके सो गाइज, अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो so like this reading. Personal reading अगर लेनी है तो इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है और ऊपर अबाउट सेक्शन से भी है, वहाँ से आप ले सकते हो, ठीक है। वहाँ क्लिक करना, इंस्टाग्राम पे जाना, मुझे डीएम करना, क्रिस्टल्स बाय करने हैं वो भी वहीं से कर सकते हो, ठीक है। अभी के लिए इतना ही guys. Har Har Mahadev, Radhe Radhe, God bless everyone, bye guys.